हेलो फ्रेंट्स, जी के विजाइड यूटूब चैनल पर आप सब का स्वागत है जैसा कि हम सब वेट कर रहे थे, HSSC हरियाना स्टाप सेलेक्शन कमीशन 28 फरवरी 2020 को एक्जाम लिया गया था LDC का और एड़टाइजमेंट नमबर 11-2019, कटेगरी नमबर 16 तो उसकी official की के साथ, उसके answer आ चुके हैं हमारे सामने जो official की आई है, उसमें क्या-क्या answer आए है तो एक बार क्या solution आया है, पूरा solution, पूरे paper खाम यहां पर देख लेते हैं एक बार तो फ्रेंट्स, इसी तरह से आपको और भी exams, और भी जितने भी exams होगें उन सभी के आपको ऐसे ही यहां पर update मिलती रहेगी और answer की और उसके लावा other solutions उनके मिलते रहेंगे और GK की current affairs की वीडियो भी आपको यहां पर provide कराई जारी है, monthly तो फ्रेंट्स, बढ़ते हैं, आज के अपने पहला question जो है, इस paper का था पूछा गया था, यह second shift का exam है, दिये गए सब्द का विलोम सब्दिया आपर पूछा गया था, तो विनास सब्द का विलोम सब्द जो इनोंने पूछा था, उसका जो answer दिया गया है, वो बारिश, इसके बाद अगला जो है, फिर से प्रयाहिवाची पूछा गया था, सरका तो तलाब, अगला पर question दिया गया है, मुहावरा, मुहावरे का अर्थ यहाँ पर जानना चाहता है, वो मुठी में होना, तो जो इसका answer है, वो है अधिकार में होना, इसके बाद अगला question जो है, वो फिर से मुहावरे का अर्थ पूछा गया था, पराण मुर्जाना, तो अंसर है, निरास होना, अगला question है, गमला, इसका एक वचन बताना है, यह एक वचन दिया गया है, इसका बाद बताना है, गमला, तो गमले, आगे फिर से बाद बाद बताना है, तो जूति जूती है बिल्कुल साही और यहां पर फिर यहां पर बाहुवचन पुछा गया है टोपियं का टोफि है अब यहां पर अगला वसके अगला प्वसके मरत चुहाई है अब rapidly हैं प्रहीं सक्वे स्वегоर्चन पूरे हो गए हैं इंदी के अब यहां पर सेम मीनिंग पूछा गया था तो उसका तो सेम मीनिंग बनता है एंटीडोट यहां पर है उसका तो सेम मीनिंग है वो रेमेडी उसके बाद यहां पर एक और ऐसे ही दिया गया है और उसका अंडरलाइन वर्ड का अपोजिट मीनिंग यहां पर पूछा गया है वैरा इसके बाद राम सोल्ड देर हाउस बिकोज इट वाज ए रियल वाइट एलिफेंट यहां पर इसका मीनिंग पुछा गया है यह आइडम फ्रेज दी गए है यहां पर तो वैरी एक्सपेंसिव एंड यूजलेश इसके बाद यहां पर अगला क्वेस्चन जो दिया गया है वो इसके बाद अगला क्वेस्चन है फिर से बॉल्ड के अंदर जो misspelled word है इसकी spelling correction यहां पर पूछी गई है तो यह आप सकते हूँ यहांपर इसके बाद जो अगला question यहां पर दिया गया है know you don't punctuate कर ना इसको do you know डा Direction to संती चोक तो इसमें से जो सही बनना था इसका जो संटेंस मेकिंग थी डू यू नो दा डिरेक्शन टू संती चोक इसके बाद यहां पर दिया गया है विच ओव दा फोर गीवन अल्टरनेटिव इस ए बैटर वे टू एक्स्प्रेस दा गीवन स्टेटमेंट तो इसका जो बिल्कुल सही ही जो होगा इसके बाद यहां पर अब जीके के क्वेशन स्टार्ट हो गए है तो आप देख सकते हो 1913 में साहित्य में नोबल पुरुसकार जीतने वाले पहले बारतिय का नागरिक का नाम बताए रवींदर नाठ टैगोर बिल्कुल यहां पर असान सा क्वेस्टन था उसके बाद यहां पर इंडी और इंग्लिस दोनों में क्वेस्टन दिये गए है उस परसीद वाइगानिक का नाम बताएए जिसे बारत के वर्षा मनुष्य के रूप में जाना जाता है तो शिवानंद पई जो है इनको जाना जाता है अठाइज मई 2014 को परदान मंतरी के परदान सीव के रूप में किसे नियुक किया गया सरी नरी पेंदर सिंग उस ओस दिया पोदेखा नाम बताएए जिसके तने का उपयोग गले की खराज के लिए किया जाता है मुलेठी इसके बाद निमनली कित में से कौन सा एक गातक पोदा नहीं है यूकलिप्टुस नवजात कंगारु को क्या का जाता है जोई 1999 में बारत के सवीदान का कौन सा अनुचेद हमें अभी व्यक्ति और अभी व्यक्ति की सवसंदता का अधिकार देता है तो यह उननिसवा यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है ओम बिडला लोकसबा अध्यक से संबंद रखते हैं पार्तिय जन्ता पार्टी है अगला पूछा गया है हरियाना में हिसार सहर की स्थापना एक कलिस्तान सा सकने की थी तो मुस्लिम सा सकने की थी है हिसार सहर को मूल रूप से कालिस्तान का जाता था फिरोज का किला इसके बाद एतिहासिक स्थान महम हरियाना के किस जिले में है तो यह रोत्तक में है और जो अगला क्वेश्चन यह आपर है वो इसके बाद हरियाना राज्या में खालिस्तान सायर को देश्प के मिलेनियम सायर के रूप में जाना जाता है तो गुडगाओं और यहाँ पर ICCC का मतलब Integrated Command and Control Center यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है हरियाना राज्या अंत्योद्या अदार योजना के किस जिले में शुरू नहीं किया जा रहा है तो रिवाडी में नहीं शुरू गिया जा रहा है इसको तो ICCC का उदगाटन गुडगाओं में कालिस्तान दुवारा किया गया है हरियाने के मुख्यमंतरी दुवारा और उमनोरलाल गट रहे है निमनलीगित में से कोन एक परसित संपादकिया कार्पनिस्ट है शेखर गुरेरा ये गुडगाओं से संबन दीता है और गुडगाओं का ग्रप ब्रेंड मेस्टर बिनको बनाया गया है तो यहाँ पर अगला क्वेचन दयाचंद महेना एक गीतकार कभी गायक जो कई रागनी गीत सांग किस से लिखते थे बिलकुल और यहाँ पर जूई चावला अंबाला में जन्मी एक बारत्य बिनेत्री हैं जो मुख्यरूप से बॉलिवूड फिल्मों में दिखाई देती है निमली कि तिमेंसे कौन सिक्स्यावितों के एक सेतर में रियाना गायक परसीद व्यक्तिताव नहीं है एपीजे अवदुलकलाम उडगाओं में सीतला माता का पुराना मंदिर स्थिता है आगे यहाँ पर हरियाना राज्या में बोगोलिक और प्राकरतिक सिमाय उत्तर में खालिस्तान से गिरी हुई है शिवालिक पाडियों से निमलीकित में से कौन सा हरियाना राज्या में बांध नहीं है ब्रह्म सरोवर यह एक बांध नहीं है एक सरोवर है तलाव है हरियाना राज्या में सबसे ठंडे महिने कौन से हैं दिसंबर और जन्वरी पूरे उत्रबार्द में यही होते हैं आप अंपर अगला क्वेश्ञ दिया गया है कानून के नियम को बनाए रखने अपराद को रोकने और कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए परतिवद दी था हा रियाना पुलीस हरियाना राज्य उत्तर बारत में व्यापार करने में असानी से खालिस्तान रैंक पर है नमबर वन पर खालिस्तान हरियाना सरकार का मुख्या कारिया कारियल्य है मुख्या सीव कारियल्य है चीफ सेक्रेटरी ओफिस इसके बाद यहां पर सूरजगूंड मेले से question पूझा गया है सूरजगूंड अंतराष्ट्या मेला अरियान राज्य के प्रिदावाद जिले में स्थीत है स्थीत नहीं है यह यहां पर आयोजित किया जाता है कालिस्तान कपटे का लंबा रंगीन टुकडा है समकदार लेस और और पांकनों से सजाया जाता है और इसका मतलब सिर को डगना है तो यह है चंदर फ्रेंट्स आगे बढ़ने इस पहले आप सबसे रिक्वाइट करता हूँ यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो सेर करें और वीडियो कैसी लगे कोमेंट जरूर करें तीज हरियाना रज्य में खालिस्तान महीने के तीसरे दिन मनाया जाता है तो स्रावन मास में माइक्रो प्रोसेसर और अन्या प्रोग्राम योग्या उपकरणों के लिए एक नीबन स्तरिय प्रोग्रामिंग बासा के रूप में जाना जाता है Assembly Language Computer System में 4 बीट कालिस्तान के बराबर होते हैं तो ये एक नीबल के बराबर होते हैं कालिस्तान ओपरेटिंग सिस्टम में एक यूजर कारिया को त्यार करेगा और इसे पंच कार्ड जैसे उपकरण के रूप में कम्प्यूटर ओपरेटर को सौंप देगा तो इब बैच मोडम एक नैटर्क डिवाइस है जो परसंसकरण के लिए डिजिटल जानकरी कि ये एनकोडिंग और डिकोडिंग के लिए अनलोग वहाग संकेतों को मोडिलेट और डिमोडिलेट करता है प्रेंट्स ये उनके लिए भी इंपोर्टेंट है ये वीडियो जिनके आगे आगामी एक्जाम होने है यहाँ पर क्वेस्टन रिपीट किये गए थे तो यहाँ से रिपीट होने के बहुत ज़्यादा चांद सीज़ है तो बड़े ध्यान से देखें इसको पेरिफेरल डिवाइस अंत्रिक या बारी डिवाइस है जो सीधे कम्प्यूटर से जुड़ते हैं लेकिन कम्प्यूटर के प्राथमिक कारिये में योगदान नहीं करते हैं पहला इमेल सिस्टम कब शुरूआ था है उन्नीस ओठेटर में स्पैलिंग और ग्रामर माइक्रोसोफ्ट वर्ड की एक विसेशता है 2010 यह हमें बिना पड़े किसी दस्तावेज में गलतियों ओठी करने में मदद करता है रीबन में कहीं टैब होते हैं जिनमें से परतेक में कमांड के कहीं समू होते हैं नीचे दी गई वस्तों में विसम को बार निकाले तो यह रीजनिंग के क्वेस्चन आ गया है कार्बोहाइडरेट, पानी, रुक्सांस और विटामिन तो यहाँ पर कार्बोहाइडरेट इनसे अलग होगा यहाँ पर दिया गया है S.A.M. को T.B.N. लिखा जाता है तो J.O.N. K.P.O. पर यहाँ पर दिया गया है चार दोस्त, ओलिया, अदिती, एंजल और अनिका, अनिल के गर पर लुड़ो खेल रहे थे अगर अदिती को एंजल के पास छोट दिया जाता है और अलिया को अदिती के पास छोट दिया जाता है तो एंजल के दाहिने और कौन है तो जो इसका आंसर था वो था अनीका आगे आपर लोगों की एक पंक्ति में पंक्ति के दाई और से रीशी की स्थीती 45 है बाई और से 27 विस्तान बरा है पंक्ति में कुल लोगों की संक्या ग्याद कीजिए 71 यह जी राम रितु के उतर में खड़ा है और स्याम राम के पूरों में खड़ा है तो स्याम के समंद में रितु की दिशा में है दक्सिंट प्रस्चिम आगे यहाँ पर मैटका क्वेस्चन आ गया है नहीं यह भी रीजिनिंग का यह है नीता उतर के और 20 किलोमेटर चलती है वहाँ से वह दक्सिंट के और 12 किलोमेटर फिर वह पूरों के और 6 किलोमेटर अब अगर नीता अपने शुरुवाती बिंदु से उतर पूरो दिशा में है तो वह अपने शुरुवाती बिंदु के सम्बद में कितनी दूर है तो अनसर है 10 किलोमेटर उत्तर पूरो यदि A B की बेटी है B C का बाई है D C का पुत्तर है तो A D से समबंदित है सचेरा बाई या बहन है तान्या की एक बहन सोनू है तान्या सुरेश की बेटी है प्रेमलता सुरेश की माहरिष्टे को द्रिष्टी की द्रिष्टी से प्रेमलता की तन्या क्या है तो पोती है बलट रिलेशन से कई क्वेस्टन पूछे गए हैं सबसे उप्यूक्त अनुकरम चुने पैरट, पंडा, पपाया एंड पैसिफिक तो ये चार, दो, ती, तीन, एक इस तरीके से लिखा गया तो एक्चोल को कैसे लिखा जाएगा ती, सी, ए, ल, ए, यू, सी, ओप्शन निमलिकित नामों को वरणमाला करम में व्यवस्थित करें तो ये भी डिक्संदी के हिसाफ से लगाने हैं, तो ये लगा दीजिएगा नीचे दीगी स्रिंखला से पहचाने कि कितने चार के पूरव और के बाद संख्याएं हैं तो ये तीन सबसे हाल ही कि तारिकों को जल्द के हिसाफ से ववस्थित करें चार पास दो तीन एक ये फिर से कालन करूम के तारिकों कोई साफ से लगाना इनकों कोन सी पहले कोन सी बाद में और यहाँ पर एक आड्रेस दिया गया था, तो ये सभी एक्जाम से सभी सिफ्टम एक एक क्वेस्चन आया था ऐसा बिल्कुल आउट ओफ रीच था है इससे भी स्टुडेंट्स की तो इसका जो सही अंसर दिया गया किसी का अगर तुक्का लगा तो बिल्कुल सही होगा अगर यहाँ पर एक मैसे क्वेस्चन दिया गया है, इसको सोल करने के बाद माइनस 31.25 राम ने 40% के लाप के साथ 25 जारुपे की लागत का एक गरहक को एक लैप्टोप बेचा विक्रिया मुल्या की गढ़ना करो 35 जारुपे जोन ने 20 जार रुपे में एक उपन्यास करीदा और इसे 16 जार में बेच दिया, नुक्सान का परतिसत कोजे, 20 परतिसत 15 75 के बराबर है, 20% अगर जोन ने रितू से 200 चोकलेट में से 100 चोकलेट ले ली जोन ने सैम को अपनी चोकलेटों का 20 परतिसत और मेरी को 35 परतिसत दे देता है, तब रितू ने अपनी 6 चोकलेटों में से 40 परसेंट जोन को और 20 परसेंट सैम को दिया, जोन के पास से चोकलेटों की संक्या ग्यात करो, 120 अगला क्वेशन है, रितू ने 65 बच्चों के बीच समान रूप से मफिन वित्रित किया, परतिक बच्चे को 25 मफिन मिलते हैं, यदि मफिन को एक्स बच्चों के बीच वित्रित किया जाता है, तो उन्हें सडेट सैम मफिन पराप्त होंगे, तब एक्स बच्चों की संक्या बताए, फिर डाइस होगा ब्याज कवरेज अनुपात बराबर है, ब्याज और कर्श से पहले लाव, फिर उसके बटे में दिर्ग काली गरीन पर ब्याज सैम ने आठ सातरों को निमन परकार से पैसे बाटे, 32, 35, 48, 12, 43, 20, 56, 85, उसत गयात करें, तो 35 इनका उसत आ रहा है आगे यहाँ बर दिया गया है निमन लिकित में से सम संख्याओं का उसत गयात कीजिए, तो यहाँ पर इवन नमबर निकालके, सम संख्याओं निकालके, उनको जोड़के और जितनी ओबनती है, उसको उसके बटे कर दें, 55, 25 यहाँ पर आ जाएगा मेरी 8 सेकिंड में 22 मीटर और जों 6 सेकिंड में 22 मीटर की आतरा करते हैं, तो उसत गतिए गणना कीजिए 3.14 मीटर परती सेकिंड दर्व्यमान और आयतन या दर्व्यमान परती इखाई आयतन के बीच का उनुपात है, तो यह गंतव, यानिकि देंस्टी अगला क्वेस्टन है यहाँ पर, दबाव की इकाई क्या है, पास्कल 12 मेगनेशियम की परमानुसंग क्या है, एक विलियन जिसमें पानी विलाएक के रूप में कारिय करता है, जली ये विलियन अगे पूसा गया है, निमनलिकित में से कौन से, कौन सेल की एक आवसक्ता, आवसक्त विशेषता नहीं है, तो यह है, प्रोकैरियो साइट और यहाँ पर लास्ट क्येस्टन जो दिया गया है, वो दिया गया है, निमनलिकित में से, कौन पसू उत्तक का वरगी करन नहीं है, तो यह रे वलर, इंगलिस में इसको बोल रहे है, एरो लर, तो फ्रेंट्स ये था एक्जाम, इसी तरीके से आपको जितने भी एक्जाम ह उन सभी की अंसर की प्रोवाइड करा दी जाएगी, और इसके लावा मैं आपको बता चुका हूँ अल्रेडी, हमारी करंट फेर्स की क्लासिज चल रही है, और जीके की और भी क्लासिज आने वाली है, तो फ्रेंट्स उन सब से अफडेटिटिट रहने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं ताकि आपको नोटिविकेशन मिल जाए और वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट जरू करें, थैंक्यू